सौ सौ जूता खाए तमाशा घुस के देखो। क्या आपने मोहल्ले के उस लथेर आशिक की कहानी सुनी है जो हर रोज प्रेम पत्र लेकर लड़की के पास जाता है और चरण पादुका की छाप अपने गालों पर लेकर लौट जाता है? शायद उस सड़क छाप आशिक को उम्मीद होगी कि कभी तो प्रेम का पत्र स्वीकारा जाएगा, कभी तो उसके दिल के रेगिस्तान में प्रेम का फूल खिलेगा। उस लफुआ आशिक का तो नहीं पता, लेकिन केंद्र सरकार के सीलबंद लिफाफे को ये साहब हैं कि बिल्कुल भावे नहीं दे रहे हैं। वहां एक के बाद एक सीलबंद लिफाफा भेजा जा रहा है और chiefjustice बार बार कह रहे हैं कि या तो खोल के दिखाओ या तो वापस लेकर जाओ। और आज एक मामले में chiefjustice ने तो गजबे कर दिया, मोदी सरकार के उस फैसले को पलट दिया जिसके जरिए मीडिया की आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही थी, यानी कि लोकतंत्र का गला घोंटने की कोशिश की जा रही थी, और फैसले को तो पलट ही दिया। इसके साथ ही उस हाईकोर्ट की भी तगड़ी वाली क्लास लगाई जिसने मोदी सरकार के बंद लिफाफे को स्वीकार करते हुए मोदी सरकार के पक्ष में फैसला दिया था। इतना ही नहीं, आज chiefjustice ने लोकतंत्र और पत्रकारिता के बारे में भी बहुत कुछ कहा है। वो सारी बातें आप सभी को बड़े ध्यान से सुनने वाली हैं। यूं कह लीजिए कि आज रात गोदी मीडिया के लपड़ झंडिसों को बहुत भयंकर और डरावना सपना दिखेगा अपने भविष्य को लेकर, क्योंकि चोर की दाढ़ी में तिनका, ये तो आप जानते ही हैं। तो बात गोदी मीडिया के लपड़ झंडिसों की भी करेंगे। पिछले दिनों चौदह विपक्षी पार्टियां सीबीआई, ईडी जैसी केंद्रीय जांच एजेंसियों के दुरुपयोग के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी। आज सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई से इनकार कर दिया, लेकिन इनकार करते हुए क्या कहा है वो बात आपको जरूर सुननी चाहिए। इसके साथ ही chiefjustice ने कोविड नाइन्टीन के बढ़ते हुए मामलों पर तगड़ा वाला फैसला दिया है, उस पर भी बात करेंगे। मानवाधिकार आयोग का नाम तो आपने सुना ही होगा। भारत में इनका हाल वही है कि घर में नहीं है दाने और अम्मा चली भुनाने। यकीन मानिए पूरी कहानी सुनने के बाद आप भी यही बोलेंगे। chiefjustice द्वारा कही गई बातों को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अभी बता देता हूं, वीडियो को अंत तक देखकर खुद फैसला करिए और अंदाजा लगाइए कि आने वाले वक्त में, यानी कि नवंबर दो हज़ार चौबीस तक, जब तक chief justice DY chandrachud ji अपने पद पर रहेंगे तब तक देश में क्या-क्या होने वाला है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट से क्या-क्या निकलने वाला है। इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बातचीत करेंगे, मगर उससे पहले आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके घंटवा जरूर बजाइएगा, हो सके तो चैनल को ज्वाइन भी करें। देश को गोदी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने और आम आदमी की आवाज को बुलंद करने में यदि आप हमारा सहयोग कर सकते हैं तो इस क्यूआर कोड या फिर इस मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमारी आर्थिक सहायता करने का प्रयास करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी ने मानवाधिकार आयोग का नाम तो जरूर सुना होगा। लोगों के अधिकारों का हनन जब होता है तो ये आयोग उनके अधिकारों की रक्षा के लिए आगे आता है, कम से कम इसका काम तो यही है। लेकिन जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अनुसार ऐसा लग रहा है कि भारत में राज्य मानवाधिकार आयोगों का ही मानवाधिकार खतरे में है। वायर की खबर के अनुसार इंडिया जस्टिस रिपोर्ट दो हज़ार बाईस बताती है कि भारत के पच्चीस राज्य मानवाधिकार आयोगों में अधिकांश मामलों में जांच करने का स्टाफ ही नहीं है। इस लिस्ट में आप चाहें तो ध्यान से देख लीजिए, एग्जीक्यूटिव स्टाफ जहां सौ की जरूरत है वहां तिरासी ही है, और टोटल स्टाफ की बात कर लें तो जरूरत है सोलह सौ उनतीस पदों की, लेकिन वास्तव में कार्यरत है मात्र नौ सौ यानी कि सीधे सीधे 43 प्रतिशत पद खाली हैं। अब कल्पना करके देखिए, यदि मानवाधिकार आयोग में कर्मचारियों की संख्या में ही 43 परसेंट की कमी है तो आयोग देश की जनता के मानवाधिकारों का कितना संरक्षण कर पाएगा, इसकी जानकारी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले ही दे सकते हैं, हमारे पास एकदम नहीं है। राज्य मानवाधिकार आयोग से संबंधित ये खबर द वायर पर विस्तार से आप चाहें तो जाके पढ़ लीजिए और पूरा स्टेटस समझ सकते हैं वहां पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आखिर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार के किस फैसले को पलट दिया है। दरअसल मीडिया वन नाम का मलयालम न्यूज चैनल है, जिसके लाइसेंस को रिन्यू करने से भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने इनकार कर दिया था और कहा था कि गृह मंत्रालय से सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं मिली है, यानी कि वही नेशनल सिक्योरिटी वाला बहाना। इस मामले को लेकर यह चैनल जब केरल हाईकोर्ट गया तो केरल हाईकोर्ट में केंद्र सरकार ने बंद लिफाफा पहुंचा दिया और बंद लिफाफा पहुंचते ही उस बंद लिफाफे के आधार पर केरल की हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार के फैसले को सही करार दे दिया। इसके बाद मीडिया वन पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में chief justice D Y Chandrachud और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने इस मामले पर सुनवाई करते हुए जो बातें कही हैं उनको जरा गौर से सुनिए। दरअसल इस मामले में केंद्र सरकार ने दलील दी कि इस चैनल द्वारा कुछ ऐसे प्रोग्राम चलाए गए जिसके चलते राष्ट्रीय सुरक्षा पर आंच आई और बंद लिफाफा सुप्रीम कोर्ट में chiefjustice के सामने देने की कोशिश की गई। जैसा कि पिछले दिनों chiefjustice ने बंद लिफाफे को लौटा दिया था, आज भी वही कर दिया और कहा कि बंद लिफाफे में जो लिखा है विपक्षी पार्टी को भी वो दिखाइए, बताइए या फिर सबके सामने पढ़ के बताइए। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि केंद्र सरकार द्वारा कहा गया है कि इस चैनल पर अल्पसंख्यकों के फेवर में खबर चलाई गई, जैसे कि यूएपीए, एनआरसी और सीएए तथा न्यायपालिका की आलोचना की गई। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस तरह की तमाम रिपोर्ट तो पहले से ही पब्लिक डोमेन में है, लोगों के बीच है, इसमें कोई आतंकी लिंक तो नहीं दिख रहा है, फिर राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा कैसे पैदा हो गया। आगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा में खतरा का कोई आधार होना चाहिए, ऐसे हवा में कोई दावा नहीं किया जाता है कि किसी भी मामले में सफाई देनी पड़ जाए तो राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देकर निकल लिया जाए। हमने भी इस चैनल को देखा है और चैनल की कोई सामग्री ऐसी नहीं थी जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा या सार्वजनिक व्यवस्था के लिए कोई खतरा पैदा हो। वहीं केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि हम सिर्फ सील बंद लिफाफे में ही चैनल पर बैन लगाने का कारण बता सकते हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने दो टूक जवाब दिया और कहा कि लिफाफा वगैरह हम बिल्कुल स्वीकार नहीं करेंगे। सील बंद लिफाफे के कामकाज से साफ सुथरी और पारदर्शी कार्यवाही की प्रक्रिया पर असर पड़ता है और याचिकाकर्ता भी अंधेरे में रहता है। सील बंद लिफाफा प्राकृतिक न्याय की अवधारणा के खिलाफ है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने प्रेस के बारे में कहा कि प्रेस की यह ड्यूटी होती है कि वो सच्ची बातें जनता के सामने रखे और किसी की आलोचना का मतलब ये नहीं होता कि वो सरकार के खिलाफ है। यानी कि यदि कोई मीडिया चैनल या कोई पत्रकार सत्ता से सवाल कर रहा है, उनकी आलोचना कर रहा है, उनकी नीतियों की आलोचना कर रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं निकाला जाना चाहिए कि वो सत्ता के खिलाफ काम कर रहा है। इतना ही नहीं, यहां तक कि फटकार तो केंद्र सरकार को थी। आगे सुप्रीम कोर्ट ने केरल के हाईकोर्ट को भी भयंकर आलोचना की क्योंकि केरल हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार की सीलबंद लिफाफे को स्वीकार करते हुए केंद्र सरकार के फैसले को सही बता दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर कहा है कि केरल हाईकोर्ट ने इस बात का खुलासा नहीं किया कि सुरक्षा मंजूरी से इनकार क्यों किया गया। केरल हाईकोर्ट के मन में क्या चल रहा था यह बिल्कुल स्पष्ट नहीं है, जिसकी वजह से यह मान लिया जाए कि सिक्योरिटी क्लियरेंस क्यों नहीं दिया गया। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने और डिवीजन बेंच ने जिस तरीके से सीलबंद लिफाफे को स्वीकार किया वो संविधान में दिए गए प्राकृतिक न्याय और सिद्धांतों के बिल्कुल अनुरूप नहीं है। आज सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि सिक्योरिटी क्लियरेंस की जो बात कही जा रही है, जिसके जिसको आधार बनाकर चैनल के लाइसेंस को रिन्यू करने से मना कर दिया गया है, उसकी वजह न बताना और कोर्ट को सीलबंद लिफाफे में जानकारी देना याचिकाकर्ता को संविधान में दी गई न्याय की गारंटी के खिलाफ है। केरल हाईकोर्ट ने औपचारिक आदेश के जरिए याचिकाकर्ता यानी मीडिया वन को राहत के अधिकार से वंचित कर दिया। आगे मीडिया के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक स्वतंत्र प्रेस नागरिक को असल तथ्य प्रस्तुत करता है और सरकार की कार्यशैली पर प्रकाश डालता है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि मीडिया का यह कर्तव्य है कि वो सच बोले, सरकार की नीतियों के प्रति क्रिटिकल विचार प्रस्तुत करे और सत्ता से सवाल करे, और ये सब कुछ करना सत्ता के खिलाफ होना नहीं होता है। यानी कि यदि कोई पत्रकार, कोई मीडिया समूह सरकार से सवाल करे, उसकी नीतियों की आलोचना करे, उसे कटघरे में खड़ा करे, उससे हिसाब मांगे, तो ये सब सरकार से दुश्मनी करना नहीं है, बल्कि मीडिया का यही कर्तव्य है। और ये कर्तव्य है जनता के प्रति, भारत के लोकतंत्र के प्रति, संविधान के प्रति। chiefjustice ने कहा कि लोकतांत्रिक गणराज्य में मजबूत कामकाज के लिए एक स्वतंत्र प्रेस बहुत ही महत्वपूर्ण चीज होती है। अच्छा, एक बात बताइए, पिछले कुछ सालों में बहुत सारे पत्रकारों की गिरफ्तारी हुई, कुछ को महीनों तक जेल में रखा गया जैसे Mohammed_Zubair, कुछ को सालों तक जेल में रखा गया जैसे सिद्दीक कप्पन। इसके अलावा और भी बहुत सारे पत्रकारों को टारगेट करने की कोशिश की गई। इन सब के अलावा एक और तथाकथित पत्रकार हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया था क्योंकि उन्होंने अपने ऑफिस में जो इंटीरियर बनवाया था उसे बनाने वाले का पैसा नहीं दिया था। कथित तौर पर इसी वजह से उसमें उसने आत्महत्या कर ली। क्या आपने ये महसूस किया कि सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों की गिरफ्तारी और अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी में क्या फर्क था? फर्क यह था कि असल पत्रकारिता करने वाला कोई भी पत्रकार गिड़गिड़ाया नहीं, बिलबिलाया नहीं, रोया नहीं, चिल्लाया नहीं, क्योंकि उन्हें मालूम था कि वो सच के साथ हैं और सच उनके साथ है। शायद इसीलिए वे सब के सब कानून में भरोसा रखते हुए जंग लड़ते रहे, भले ही सालों तक जेल में सड़ते रहे। मगर अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी पर किस तरह से ये महाशय बिलबिला रहे थे वो तो आपको याद ही होगा, क्योंकि इन्हें मालूम था कि जो कांड इन्होंने किया है उसकी वजह से जो हुआ है कहीं ना कहीं गड़बड़ है। पुलिस वैन में से झांक झांक के किस तरह से चिल्ला रहे थे कि हमको मारा गया, हमको पीटा गया, ये तो आपको याद ही होगा। वहीं कोरोना के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट के chiefjustice ने कहा है कि हमने बढ़ते कोविड नाइन्टीन की खबरों को अखबारों में देखा है। ऐसे में यदि वकील चाहे तो हाइब्रिड मोड का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन पेश होना चाहते हैं तो हम आपकी बात सुनेंगे। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने वकीलों को ऑनलाइन सुनवाई करने की व्यवस्था देने के लिए chiefjustice ने हामी भरी है। देश में आए दिन विपक्षी दलों और उनके नेताओं पर सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स के छापों को लेकर गंभीर चर्चा चल रही है। तमाम विपक्षी दल ये आरोप लगाते हैं कि केंद्र की मोदी सरकार विपक्ष को कमजोर करने और बदनाम करने के लिए तथा विरोध की आवाज को दबाने के लिए इन सरकारी जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है।
इसे लेकर हाल ही में देश भर की चौदह राजनीतिक पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी और कहा था कि केंद्र सरकार ईडी, सीबीआई जैसी जांच एजेंसियों को हथियार के रूप में प्रयोग कर रही है विरोध की आवाजों को दबाने के लिए। विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है। इस पर chiefjustice और जेबी पारदीवाला की बेंच ने सुनवाई करने से इनकार कर दिया है और कहा है कि हम इस मामले पर जनरल डायरेक्शन नहीं दे सकते, यानी सामान्य निर्देश सबके लिए नहीं दिया जा सकता बिना किसी तथ्यात्मक कॉन्टेक्स्ट के। यानी कि कोर्ट ने कहा कि हम इस तरह के मामले में तभी हस्तक्षेप कर सकते हैं जब कोई इंडिविजुअल केस हमारे सामने रखा जाए। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि राजनीतिक नेता सामान्य नागरिक से अधिक प्रतिरक्षा यानी अधिक सुरक्षा सुप्रीम कोर्ट से नहीं ले सकते, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जितना आम आदमी के लिए काम करेगा उतना ही नेताओं आदि के लिए भी काम करेगा। कुल मिलाकर सुप्रीम कोर्ट की बातों से यह समझ में आता है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में यह कहा है कि हमारे सामने यदि कोई इंडिविजुअल मामला यानी व्यक्तिगत मामला लाकर रखा जाए, सारे तथ्य प्रस्तुत किए जाएं, तब हम उस मामले पर सुनवाई करेंगे, उसमें हस्तक्षेप करेंगे। ऐसे जनरल इंस्ट्रक्शन या सामान्य निर्देश नहीं दिया जा सकता। यह नहीं कहा जा सकता कि केंद्रीय जांच एजेंसियों को जांच से रोक दिया जाए। वैसे जानकारों का मानना यह भी है कि आने वाले लोकसभा के चुनाव 2024 से पहले जितने भी विपक्षी दल हैं उन सभी के नेताओं की लिस्ट तैयार है और आने वाले समय में बहुत सारे लोगों को जेल के भीतर डाला जा सकता है। आगे आगे देखिए चुनाव तक होता है क्या। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।